हलो फ्रेंट्स, स्वागत है आपका सर्वोदे रिसेर्च अकेडमी में फ्रेंट्स, आज हम लोग भी ये थर्ड येर का प्रिवेश येर क्वेशन पेपर को डिसकस करने वाले हैं जो कि इगनु के थुरू कंड़क्ट की गई थी आप यहाँ देख सकते हैं कि ये question paper है BPAE 104 जो कि कारमित प्रशासन से संगंधित paper है Friends, आपको इस question paper को देखने के पशाद दो माईनों में लाब होने वाला है पहला तो ये है कि आपको इस question paper को देखने से ये पता चलेगा कि इस प्रकार के question पूछे जाते हैं exam में और दूसरा इन सारे questions को देखने के बाद आपको ये अंदाजा लग जाएगा कि आपकी तयारी at present किस label की है और उसी साब से आप अपनी तयारी को boost कर सकते हैं तो चलिए देखने किस प्रकार के questions पूछे गए थे तो अगर इस question paper की बाद की जाए तो इसको solve करने के लिए 3 गंटे का time दिया गया था और इसके लिए full marks था 100 तो चलिए without any delay देखते हैं आज का हमारा question paper के questions तो part 1 में कह रहा है निम्लिकीत में से किनी 2 प्रशनों के उतर लगवा 500 सब्दों में दीजिए प्रतिक प्रशन के 20 अंख है पहला question कह रहा है कार्मिक प्रशाशन के कारेयों की चर्चा कीजिए तो friends मैं आपको यहाँ बता देना चाहता हूँ कि मैं इस वीडियो में इन सारे questions का answer नहीं बताने वाला हूँ अगर आपको हमा इन सारे questions का detail analysis वाला वीडियो चाहिए और इन सारे questions का answer चाहिए तो आप हमारे चैनल के playlist में जाके इसका detail analysis वीडियो देख सकते हैं जिससे आपको इन सारे questions का answer भी मिल जाएगा तो friends चलिए देखते हैं next question हमारा second question है कार्मिक, लोग सिकायत और पिंसन मंत्राले की शनरचनाब, भूमिका तथा कार्यों की व्याख्या कीजिए तो जली देखते हैं next question question number third है भरते की प्रक्रिया में चरणों की व्याख्या कीजिए और question number four है लोग सेवाओं में नैतिक्ता और सत्यनिष्ठा के निर्मान में द्वीतिय प्रसासनिक सुधार आयोग द्वारा प्रस्तूत किये गए आधारभूत से धान्त क्या है तो friends यह हमारा part one का questions था अब देखते हैं part two का part two में किस प्रकार के questions पूछे गए थे तो चलिए देखते हैं part two में कह रहा है निमलिकित में से किने चार प्रस्तों के उतर लगवग ढ़ाई सो सब्दों में दीजिए प्रतिक प्रस्त के बारा अंक है तो question number five में कह रहा है भारत में लोग सेवा आयोग की भूमिका की चर्चा कीजिए question number six है question number seven है question number eight है question number nine है question number ten है question number seven है भारत में शन्योक्त प्रामर सदात्री व्यवस्था योजना की प्रमुख विसेस्ताओं को व्यक्त कीजिए question number twelve है एक संगठन में कर्मचारियों के मनोबल को प्रभावित करने वाले कारकों की प्राख्या कीजिए तो friends चलिए देखते next question part third में कहा रहा है मिलिखित में से किने दो प्राशनों के उतर लगभग एक सो सब्दों में दीजिए प्रतिक प्राशन के च्छा अंक है तो question number 13 में कहा रहा है मौर्स्टीन मार्क्स द्वारा वर्गी क्रेथ चार प्रकार की नौगर्शाही की संशिप्त में व्याख्या कीजिए question number 14 है प्राशासन में विशेशग्य की भुमिका की चर्चा कीजिए question number 15 है सेवा कालीन प्रशिक्षन से आप क्या समझते हैं question number 16 है भारत में नीति निर्माण पर एक टिपने लिखे तो friends ये हमारे question paper BPAE 104 जो कि कार्मी प्राशासन से समझते है का question paper था और ये इसका exam December 2021 में conduct की गई थी इगनों के थरू तो friends I hope कि आपको ये सारे questions easy लगी होंगे क्योंकि ये really में easy हैं अगर आपको हमारा ये channel हमारा ये videos पसंद आता है और आपको इगनों से related किसी भी प्रकार के update की आउशकता है तो आप हमारे channel को subscribe कर सकते हैं और अगर आपको इस question paper का detail analysis video देखना है तो आप हमारे channel के playlist में जाके देख सकते हैं और साथ ये साथ आपको हमारा ये video पसंद आता है तो प्लीज आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज आप हमारे वीडियो को like किजिए, share किजिए और subscribe किजिए तो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद